हर यो जीवन में संगर्ष कर रहे हो बिटा पड़े लिखे हो पहली बात तो शादी में बाद है विवाह में अर्चा ना रही है बात बनते बनते रह जाती है कहीं न कहीं रिष्टा होगे तूटा भी वश्य होगा सरकारी नौकरी का परियास कर रहे हो काम आपका बिटा बनता नहीं है बिटा लेकिन चिंदा नहीं करना मादेवी की घर में सबके काम होते हैं उनको सबको अशिरवाद मिलता है जो अर्जी लगाते हैं आज आपकी अर्जी मादेवी के चर्णों में लग गई है और मैं बड़े विश्वास से कहता हूँ इसी वर्ष आपका विवा, आपकी नौकरी, सरकारी नौकरी बेटा दोनों योग फलीत हो जाएंगे अब आपको बेटा करना क्या बड़े ध्यांग से सुन लो एक तो सबसे पहले बेटा, सभी प्रकार के रिनों से मुक्ती के लिए आपको एक तरिवेनी लगानी है बेटा शनीवार के दिन किसी शमशान बूमी में चले जाना, वहाँ पर नीम, बर्गद और पीपल का पेड़ अपने हास से बेटा जहां थोड़ी सी बेटा, पानी की विवस्ता उसके लिए होती रहे दूसरा बेटा, आने वाले बुद्वार के दिन बेटा, आपको करना किया है बेटा आठ किलो जौन और चार सुखे नारियल, बहते पानी में बेटा, परवा करने जीवन में कभी जूट मत बोलना, किसी की जूटी गवाई मत देना शाम के टाइम बेटा, रातरी के समय दो चार मुठी बेटा, साबुत मूंग की दाल, रात को पानी में बिगो के रखे हरी मूंग बेटा, और सुखा जाके उसको कबूतरों को पक्षियों को डाल दें, एक शुद्ध पन्ना रतन धारन करना है, एक गराम सोना, दो गराम चांदी, तीन गराम तांबे का, तीन धातु का छला बनवा के सीधे हाथ की, आनामिका उंगली में बेटा, आपको धारन करना है, जीवन में कभी नशा ना करना, कभी किसी को शराब नहीं पिलाना, जिस बैड़ पर सोते हो, उस बैड़ पर बैड़ कर खाना नहीं खाना, और सदैव बड़ों का हश्रिवाद लें, और सूरे देवता को जल दें, गवु ब्रामनों की सेवा करते रहना, मा देवी कि बड़ी विशेश किरपा होगी, बहुत बहुत शुब कामना है,